आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। यदि आंकड़ों 16, 15, 17, 16, 15, x, 19, 17, 14 का बहुलक 17 है तो x बराबर क्या है? या 15 है, दूसरा विकल्प 16 है, तीसरा विकल्प 17 है या चौथा विकल्प 19 है। अब देखिए हम यहाँ पे आंकड़े लिखते हैं और फिर उसकी यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, बारंबारता लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए हमारा जो आंकड़ा है वो क्या है, सबसे पहले हम इसको आरोही क्रम में आंकड़ों को लिखेंगे। तो हमारा जो आंकड़ा है वो है सबसे छोटा चौदह, और चौदह कितनी बार आ रहा है, एक बार आ रहा है। उसके बाद क्या है, पंद्रह, तो पंद्रह हमारा कितनी बार आ रहा है, एक और एक दो बार आ रहा है, ठीक है। फिर है हमारा सोलह, तो सोलह हमारा कितनी बार आ रहा है, एक और एक दो बार आ रहा है। फिर है हमारा आंकड़ा सत्रह, तो सत्रह कितनी बार आ रहा है, एक और एक दो बार आ रहा है, ठीक है। फिर हमारा आंकड़ा क्या है, उन्नीस है, ठीक। तो उन्नीस हमारा कितनी बार आ रहा है, एक्स उन्नीस हमारा एक बार आ रहा है और फिर हमारा एक्स है। अब ये एक्स कुछ भी हो सकता है तो इसलिए हमने इसको सबसे अलग लिख लिया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो तीन संख्याएं हैं पंद्रह, सोलह और सत्रह, इन तीनों की ही बारंबारता एक जैसी है, दो, दो और दो। तो अब इन तीनों में से जिसकी बारंबारता सबसे अधिक होगी वही बहुलक आ जाएगा। कब? जबकि x का मान हमें पता होगा, ठीक है, क्योंकि 19 तो बहुलक हो नहीं सकता, उसकी तो बारंबारता एक ही है, और 14 भी बहुलक नहीं हो सकता क्योंकि उसकी भी बारंबारता एक है, ठीक है। तो इन तीनों में से ही कोई बहुलक होगा। अब इन्होंने क्या कहा है कि बहुलक जो है वो 17 है। बहुलक 17 है का मतलब ये है कि यहाँ x की जगह पर भी क्या होना चाहिए, 17 होना चाहिए, तब जाके ही तो बहुलक कितना आएगा, 17 आएगा, क्योंकि फिर 17 की बारंबारता कितनी हो जाएगी, दो तो है ही है और एक और हो जाएगी, यानी कि 17 की बारंबारता तीन हो जाएगी। और जब 17 की बारंबारता तीन हो जाएगी तो इस आंकड़ों का बहुलक कितना आ जाएगा, 17 आ जाएगा। इसका मतलब हमारा तीसरा विकल्प सही होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।